Radhe Radhe Shri ji ki kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं makke Ki Roti. ये रोटी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो चलिए इसे बनाते हैं। Makke Ki Roti बनाने के लिए ये हमने एक कप मक्के का आटा छान कर लिया है। आधा कप गेहूं का आटा, इसको भी हमने छान लिया है। आप कोई भी कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हैं। अब दोनों को रखते हैं साइड में। एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे, इसे मक्के का आटा डाल देंगे, इसी में गेहूं का आटा मिक्स कर लेंगे। गेहूं का आटा मिक्स करने से रोटियां आप चकले पे आसानी से बेल सकते हैं। एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। देसी घी डालने से रोटी बहुत सॉफ्ट बनेगी। ये हमने गर्म पानी लिया है एक कप, इसी से आटा गूंथेंगे। अब आटे को घी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से आप रोटियां बनाएंगे तो रोटियां आपकी बहुत सॉफ्ट बनेंगी और चकले पे आसानी से बेल सकेंगी। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को अच्छा सा गूंथ लेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गूंथना है। अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आटा आपका गीला हो जाएगा, फिर दोबारा से आपको आटे को डालना पड़ेगा। अब थोड़ा सा पानी और डाल लेते हैं। अब आटे का अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मसल मसल कर आटे को गूंथना है। जितना आप आटे को अच्छे से मसल मसल कर गूंथेंगे उतनी ही आपकी रोटियां बहुत सॉफ्ट बनेंगी। तो देखिए इस तरह से हमने आटे को गूंथ लिया है। ये देखिए एक तिहाई कप पानी लगा है इसमें। ये देखिए आटा गूंथ कर रेडी हो गया है। आटा ज़्यादा गीला नहीं है, ना ज़्यादा हार्ड है। इस तरह का आटा आपको गूंथ लेना है। अब हम आटे को एक बाउल में इस तरह से ढककर रख देंगे, जिससे आटा अच्छी तरह सेट हो जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट के लिए हमने ढककर रख दिया था। आटा अच्छे से सेट हो गया है और एक बार फिर से अच्छी तरह मसल लेंगे। अब रोटियां बनाने के लिए आटा तैयार है। अब हम एक प्लेट में आटे को निकाल लेंगे। आटे को इस तरह से सेट कर लेंगे। थोड़ा सा गेहूं का आटा लेंगे रोटी बेलने के लिए। अब हम आटे को दो भाग में इस तरह से डिवाइड करेंगे और इस तरह से लंबा कर लेंगे थोड़ा सा, जिससे लोइयां बनाने में आसानी हो। अब इस तरह से लोइयां बना लेते हैं।
तो देखिए इसी तरह से हम सारी लोइयां बना लेंगे। लोई हमारी बनकर रेडी हो गई है। अब एक लोई लेंगे, गद्दी की सहायता से इस तरह से गोल कर लेंगे और उंगलियों से इस तरह से चपटा कर देंगे। थोड़ा सा आटा लगाएंगे और इस तरह से उंगलियों की सहायता से हम थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे लोई को, जिससे बेलने में आसानी होगी। अब चकली पर रखेंगे लोई को और बेलन की सहायता से इस तरह से बेल लेंगे। रोटी को किनारे किनारे बेलना है इस तरह से। अगर आप बीच में बेल देंगे तो रोटी आपकी बीच में पतली हो जाएगी और किनारे किनारे मोटी ही रह जाएगी। तो ये देखिए रोटी हमारी बेलकर रेडी हो गई है। ये किनारे किनारे थोड़ी चटक ही जाती है। अब हम आपको थिकनेस बताते हैं रोटी की। ये देखिए ना ज़्यादा मोटी है ना ज़्यादा पतली है। अब चलिए गैस को हमने ऑन कर लिया है, तब हमारे अच्छे से गर्म हो गया है। हम रोटी को इस तरह से डाल देंगे। तो देखिए इस तरह से हम पलट देंगे रोटी को जब इतनी चिपटी पड़ने लगे इस तरह की। और रोटी को दूसरी साइड से थोड़ा सा अच्छा सेकेंगे जिससे रोटी हमारी अच्छे से फूल सके। ये देखिए इस तरह की रोटी जब सिक जाए तो आप तवे को उतार दीजिए। अब गैस पर रोटी को सेंक लेते हैं चमीटे की सहायता से। तो इस तरह से किनारे किनारे आपको रोटी को सेंकना है। ये देखिए रोटी कितनी अच्छी तरह फूल गई है। अब साइड साइड से अच्छे से सेंक लेते हैं जिससे इसमें कच्चापन ना रह जाए। तो ये देखिए रोटी हमारी बनकर रेडी हो गई है, कितनी अच्छी से फूली है। तो ये देखिए रोटी कहीं से कच्ची भी नहीं दिख रही है। और इस तरह से आप रोटी अगर सेंकेंगे तो रोटी आपकी भी बहुत ही अच्छे से सेक कर तैयार होगी। रोटी हमारी बनकर रेडी हो गई है। इसी तरह से हम सारी रोटियां बना लेते हैं। अब चलिए प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ये रोटी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो रोटियां आपकी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होंगी। सरसों के साग के साथ सर्व कर लेते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।